हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यास्मिन टेबलेट के बारे में। बहुत सारे लोगों के सवाल आते हैं कि मैडम आ, हम यास्मिन टेबलेट ले रहे, एक दिन खाना भूल गए या फिर यास्मिन टेबलेट लेने के बाद में हमको प्रेगनेंसी हो सकती है क्या? इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार ही विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। यास्मिन टेबलेट को कब कब इस्तेमाल किया जाता है? तो जैसे कि इसको हम बहुत सारे डिजीज़ में यूज़ करते हैं, आ, जैसे कि आ, हम ओसी पिल के रूप में इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स या गर्भ निरोधक के तौर पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिन महिलाओं के पीरियड इनरेगुलर रहते हैं तो पीरियड को रेगुलर करने के लिए भी दिया जाता है। जिन महिलाओं को पीसीओएस हो गया उस कंडीशन में भी, मीन्स ओवरी में गांठें बन गई है, आ, सिंपल सिस्ट है, तो उस कंडीशन में भी यास्मिन टेबलेट आपको रिकमेंड की जाती है। पर स्पेशली इस टेबलेट को गर्भ निरोधक के रूप में ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है और ये अच्छी ब्रांड की मेडिसिन रहती है तो हर किसी महिला को सूट हो जाती है। इसके ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आप किसी दिन इस टेबलेट को खाना भूल गए तो क्या कर सकते हैं। तो इसकी एक स्ट्रिप में 21 गोलियां आपको मिलती है, यानी कि 21 टैबलेट्स आती हैं। इसको जो लेने का सही तरीका रहता है, पीरियड के पाँचवें दिन से, यानी कि पीरियड के फिफ्थ डे से लेना रहता है। एक टेबलेट रोज़ रात में खाने के बाद लेना रहता है। इसको हर दिन एक ही फिक्स टाइम पे लेना चाहिए, टाइम का बहुत ज़्यादा अप डाउन नहीं करना चाहिए आपको। और 21 दिन जब आपकी टैबलेट ख़त्म हो जाएगी तो 3-4 दिन बाद आपके पीरियड्स आ जाएंगे। तो ये यास्मिन टेबलेट आपके पीरियड साइकिल को बिल्कुल रेगुलर करके रखती है। 28 डेज़ में आपके पीरियड आ जाते हैं, तो इस तरह से इसका जो रेगुलेशन है वो चलता रहता है। अगर आपको पीरियड साइकिल को रेगुलर करने के लिए दे रखी है तो 3 महीने तक देते हैं। और अगर आप ओरल कंट्रासेप्टिव पिल के रूप में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको आप जितने लंबे समय तक, आप 6 महीने, 1 साल, 2 साल, जितने लंबे समय तक आपको इस्तेमाल करना है उतना आप इसको कर सकते हैं। अब हम बात करें कि आप किसी दिन एक टेबलेट खाना भूल गए तो क्या करना चाहिए। तो आपको जब भी आपको पता चलता है कि मेरी टेबलेट छूट गई है या मैं खाना भूल गई हूँ, तो जब भी आपको याद आता है आपको एक टेबलेट उसी टाइम पे ले लेना है। बहुत सारी महिलाओं के सवाल ये भी रहते हैं कि मैं तो 2 दिन तक खाना भूल गई तो मैं क्या करूँगी। तो अगर आप 2 दिन खाना भूल गए तो आपको वो 2 टेबलेट, एक टेबलेट सुबह और एक शाम को लेना चाहिए ताकि आपके जो पीरियड साइकिल है वो रेगुलर रहे और आप प्रेग्नेंट ना हो पाए। क्योंकि कभी-कभी कैसा रहता है कि आप मेन टाइम पे यानी कि ओवुलेशन के टाइम पे ही अगर आप खाना भूल गए तो फिर ओवुलेशन हो जाता है। अब ऐसे में टैबलेट करती क्या है कि ये ओवुलेशन को होने से रोकती है। ये ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करती है कि ओवरी से एक को रिलीज़ नहीं होने देती है और बाई चांस कभी एक रिलीज़ हो भी जाता है तो हमारी जो यूट्रस रहती है, बच्चेदानी, उसमें जो म्यूकस रहता है उसको गाढ़ा कर देती है, तो स्पर्म मुंह करके ऊपर की तरफ या अंडे तक नहीं पहुंच पाता। इस तरह से ये ओवुलेशन को रोकती है या महिला को प्रेग्नेंट होने से रोक देती है। बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं कि आ, मैं इस टेबलेट को खा रही हूँ, मेरे डॉक्टर ने, मुझे तो प्रेग्नेंट होना है पर मेरे डॉक्टर ने इसको दे रखी है, मेरे पीरियड इनरेगुलर है उसके लिए, तो क्या मैं इसको लेते हुए भी प्रेग्नेंट हो सकती हूँ या कंसीव कर सकती हूँ? तो इस टेबलेट को खाते हुए आप कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो सकते। बहुत ही कम केसेस ऐसे रहते हैं कि जिसमें महिला प्रेग्नेंट होती है, बट 95% चांसेस रहते हैं कि आप इसको जब तक लेंगे प्रेगनेंसी का कोई चांस नहीं है। इसको बंद करने के बाद में आप लोग कंसीव कर सकते हो, पर इसको खाते हुए आपको कंसीव नहीं होगा। ये डेफिनेटली ऐसा रहता है कि ये जो ओसी पिल रहती है, ये 21 दिन वाली टैबलेट्स रहती है, इनको खाने से पूरे हार्मोन इस तरह से बैलेंस हो जाते हैं कि वो एग निकलता ही नहीं है, या फिर एग निकलता भी है तो एग और स्पर्म मिल नहीं पाता है। तो इस कारण से महिला भी प्रेग्नेंट नहीं हो पाती, इसीलिए इनको ओसी पिल बोला जाता है, गर्भ निरोधक गोलियां बोला जाता है। तो इनके बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं। अगर आपको लेना है तो आप इसको ले सकते हैं, पर जब भी ले तो एक बार ही अपने डॉक्टर की एडवाइस ले लो, उसके बाद ही आपको स्टार्ट करना है। तो आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये जानकारी दे पाई हूँ कि अगर आप किसी दिन भूल जाते हैं तो जब भी आपको याद आता है तुरंत लेना है। अगर आप 2 दिन भूल गए तो आपको सुबह और शाम एक एक टैबलेट लेना है, जिससे कि आपको ज़्यादा साइड इफेक्ट ना दिखे। और इसको लेते हुए आप कभी भी गर्भधारण नहीं कर सकते हैं। धन्यवाद।